विवादों की चक्रव्यू में फंसी फिल्म पद्मावत को लेकर राजस्थान में जनता कर्फ्यू के चलते फिल्म रिलीज नहीं हो पाई सुप्रीम कोज के आदिशों के बाद भी फिल्म प्रदेश के किसी भी सिनेमा घर की सिल्वर स्क्रीन पर नहीं उतर पाई है लेकिन आज इस जनता कर्फ्यू में कुछ समय के लिए धील दी जाएगी फिल्म का एक शो जोतपुर के सत्यम सिनेपलिक्स में पदर्शित किया जाएगा जिसे हाई कोट जस्टिस संदीप महता देखेंगे फिल्म स्क्रीनिंग के दौरान रेजिस्ट्रार जस्टिस महता के निजी सचिव स्टेनो सहित कुल पांच लोग सिनेमा हौल में होने की बात सामने आ रही है और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि फिल्म दिनमाता संजलीला भनसाली अभिनेता रनवीर सिंग और अभिनेतरी दीपेका पादुकोने पर नागोर के दीडवाना थाने में एक F.I.R. दर्च की गई थी जिसमें फिल्म के दौरा जन्भावनाओं को आहत करने और यतिहास के साथ छेट-छाड करने का आरोप लगाया गया था इस F.I.R. को रद करवाने के लिए भनसाली ने एक याचका हाई कोट में दर्च की थी जिसकी सुनवाई के दुरान हाई कोट जस्टिस संदीप महता ने भनसाली के अधिवक्ता से कहा था कि जब तक फिल्म नहीं देख लें तब तक कैसे ये निर्ने कर लें कि जनमानस की भावनाएं आहत हुई है या नहीं ऐसे में हाई कोट ने फिल्म स्क्रीनिंग करने का आदेश दिया था जिस पर भनसाली के अधिवक्ता ने कोट के समक्ष सुरक्षा की मांगी ऐसे में सरकार्णी सुरक्षा दिये जाने का आश्वासन के बाद फिल्म को हाई कोट जस्टिस मेहता को दिखाने के लिए पुलिस कंशोल रूम के समीप सित सत्यम सिनेपलेक्स में एक शोव प्रदर्शित किया जाएगा और फिल्म देखने के बाद ही जस्टिस मेहता ये तै करेंगे कि आम जनभावनाय आहत हुई है या फिर नहीं